हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। आज हम अपने मैट का NTSE का नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे, that is direction sense. One of the most easy easy topics, easiest topics में से एक है, ठीक है, और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। देखो, हम बचपन से सुनते हैं, बहुत छोटी क्लासेस से पढ़ते हैं कि जनरली हमारी चार डायरेक्शंस होती हैं। कौन कौन सी? North, west, east and south. Okay, north, west, east and south. ये मेनली हमने हमको पता है कि हमारी मेनली फोर डायरेक्शंस होती हैं। इनको ही हम थोड़ा सा, ठीक है, ढंग से स्टडी करेंगे। देखिए, जनरली पता होगा सबको कि नॉर्थ की डायरेक्शन, ठीक है, नॉर्थ की पोजीशन अगर हम ड्रॉ करने लगें कंपास पे, नॉर्थ की पोजीशन क्या होती है, साउथ की पोजीशन क्या होती है, वेस्ट की पोजीशन, ठीक है। ये नॉर्थ है ऊपर, it is south and it is east and it is west. कई स्टूडेंट्स को, वैसे ज़्यादातर स्टूडेंट्स को पता ही होता है, बट कई स्टूडेंट्स को इसमें थोड़ी सी दिक्कत आती है, उनको ये माइंड में नहीं रहता कि नॉर्थ ऊपर है, साउथ नीचे है, वेस्ट इस साइड और ईस्ट उस साइड, ठीक है। तो उसको याद रखने का वे देखो क्या है, जस्ट एक ट्रिक है याद रखने के लिए। एन मीन्स नॉर्थ है और एन मीन्स नोज होता है, ठीक है। सिमिलरली एस मीन्स साउथ है और एस मीन्स क्या होता है, स्टमक। हमको पता है हमारी बॉडी में नोज ऊपर है, स्टमक नीचे, तो याद रखो कि नॉर्थ ऊपर साउथ नीचे, ठीक है, क्लियर है ना। याद रखने का वे है नोज ऊपर, N for nose, N for north, nose ऊपर तो नॉर्थ ऊपर, south S for stomach, S for south, stomach नीचे तो साउथ भी नीचे। Similarly west and east, west का फर्स्ट लेटर डब्ल्यू, ईस्ट का फर्स्ट लेटर ई। इससे वर्ड बना लो वी, वी में डब्ल्यू पहले आता है तो वेस्ट इस साइड रहेगा और ई बाद में आता है तो ईस्ट इस साइड रहेगा, ठीक है। तो इस वे से हम डायरेक्शंस को याद कर सकते हैं। ये मेन फोर डायरेक्शंस हैं, ठीक है, नॉर्थ, ईस्ट, साउथ और वेस्ट। अब इनकी आगे सब डायरेक्शंस होती हैं, जैसे कि नॉर्थ और ईस्ट के बीच में ये क्या आ गया, नॉर्थ ईस्ट आ गया। नॉर्थ और ईस्ट के बीच में क्या हो गया, नॉर्थ ईस्ट। सिमिलरली साउथ और ईस्ट के बीच में क्या हो गया, साउथ ईस्ट, ठीक है। साउथ और वेस्ट के बीच में क्या हो गया, साउथ वेस्ट। नॉर्थ और वेस्ट के बीच में क्या हो गया, नॉर्थ वेस्ट।
ठीक है, तो इस, इस तरीके से हमने देखा कि हमारी फोर डायरेक्शंस एंड उनकी four sub directions, total eight directions होगी। ठीक है, उसके बाद अब इनका लेफ्ट राइट देखो, इनका लेफ्ट राइट हमने सीखना है। The most important thing direction sense में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो हर डायरेक्शन का लेफ्ट राइट हमको पता होना चाहिए। आप ऐसे करो, अपनी कॉपी पे नॉर्थ को ड्रॉ करो। आप नॉर्थ कैसे ड्रॉ करोगे? नॉर्थ का एरो आपकी कॉपी पे जब लगाओगे तो ऊपर को जाएगा, आपका फेस भी इस साइड से होगा, फेस भी इस साइड पे ऐसे होगा और नॉर्थ का एरो भी ऐसे होगा। ठीक है, तो इससे ये क्लियर होता है कि जो आपका लेफ्ट है वही नॉर्थ का लेफ्ट आएगा, जो आपका राइट है वही नॉर्थ का राइट आएगा। ठीक है, जैसे मैं इस तरीके से खड़ा हो गया, नॉर्थ ऐसे जा रहा है, it means ये मेरा लेफ्ट है तो नॉर्थ का लेफ्ट ये हो गया, ये मेरा राइट है तो नॉर्थ का राइट ये हो गया। तो अपने लेफ्ट राइट से नॉर्थ का लेफ्ट राइट बना लो। ठीक है, उसके बाद क्या चलना है, ऑल्टरनेटिवली ऑपोजिट पेयर्स बनाते जाना है। नॉर्थ का राइट इस साइड है तो नॉर्थ ईस्ट का इसी साइड लेफ्ट आएगा, इससे उल्टा। देन यहाँ पे लेफ्ट आ गया तो इस साइड क्या आना चाहिए, राइट आना चाहिए। फिर इसका इसी साइड क्या आएगा, लेफ्ट आएगा, और राइट से रिवर्स। अगर ऊपर लेफ्ट आ गया तो नीचे क्या आना चाहिए, राइट। यहाँ पे राइट आ गया तो यहाँ पे क्या आएगा, left, then right, then left, then right, then left, then right, left, right, left, right. ठीक है, तो इस तरीके से हम लेफ्ट राइट के पेयर्स लिख सकते हैं। ठीक है, हमेशा ऑपोजिट पेयर्स बनेंगे, left right, left right, left right, left right. कोई भी कॉम्बिनेशन सेम नहीं हो सकता, ना तो इस लाइन के बीच में और ना यहाँ पे। ठीक है, कोई भी कॉम्बिनेशन सेम नहीं हो सकता, हमेशा ऑपोजिट का पेयर बनेगा। ठीक है, तो ये मेन हमने यहाँ पे दो चीज़ें याद रखनी है, एक तो नॉर्थ और उनकी पोजीशन, नॉर्थ और बाकी सभी डायरेक्शन, मतलब जो भी हमारे डायरेक्शन है उनकी पोजीशन और उनके लेफ्ट राइट। ठीक है, जो फर्स्ट मेन टू थिंग्स हमको ध्यान में रखनी है, डायरेक्शंस और उनके लेफ्ट राइट। नाउ उसके बाद मैं इसको इरेज कर देता हूँ।
ठीक है, चलो अब हमने क्या देखना है, इन डायरेक्शंस के बीच एंगल। Now we know कि ये पूरा कंप्लीट एंगल कितने का होता है, 360 डिग्री। पूरा कंप्लीट एंगल कितने का होता है, 360 डिग्री का। Okay, now north and east के बीच में अगर इस एंगल की बात की जाए तो ये कितने का आएगा, 90 का। अगर ये सब डायरेक्शन है नॉर्थ ईस्ट और ईस्ट, ये वाला एंगल की बात की जाए तो ये कितने का आएगा, 45 डिग्री। ठीक है, पूरा 360 है, दो डायरेक्शंस के बीच में ये 90 है, ये सब डायरेक्शन और डायरेक्शन के बीच में कितना है, 45। तो अगर हमको ये वाला एंगल पूछा जाए, ये एंगल कितना हो गया, नॉर्थ से स्टार्ट होना है और कहां तक जाना है, ठीक है, ये वाला ब्लू में कर दिया मैंने, नॉर्थ से स्टार्ट होके कहां जाना है, साउथ ईस्ट तक जाना है। देखो 90 तो यहां तक था, 90 से आगे और कितना है 45, तो टोटल कितना हो गया 135 डिग्री। अगर मैं इसको यहां तक एक्सटेंड कर देता हूं तो ये पूरा एंगल अब कितने का बन गया, मतलब यहां से स्टार्ट होके ये पूरा एंगल यहां तक कितना, मतलब एक, एक लाइन पे एंगल बन गया, ये स्ट्रेट एंगल बोल देते हैं हम इसको, और कितना होता है ये 180 डिग्री। ठीक है, ओके, now ये यहाँ तक, अब आगे और एक्सटेंड कर दिया, देखो 180 तो यहाँ पर यहाँ तक था ही, 45 एक्सटेंड और हो गया, तो टोटल कितना हो गया डबल टू फाइव डिग्री। ठीक है, it mean यहाँ से लेकर ये सारा एंगल कितना हो गया डबल टू फाइव। ऐसा अगर यहाँ तक देखा जाए तो 45 और एक्सटेंड हो गया तो कितना हो गया 270। अगर यहाँ तक देखा जाए तो कितना हो गया 270 से 45 और एक्सटेंड हो गया 315, और यहाँ तक कंप्लीट कितना है हमको पता है 360। ठीक है, क्लियर है। तो ये एंगल्स होते हैं। ठीक है, बस मेनली क्या है, ये 90 है, ये 45 है, बाकी हम अपने आप उस, उसके अकॉर्डिंग देख सकते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखो, दो वर्ड्स होते हैं, एक होता है क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज का मीनिंग जिस डायरेक्शन में क्लॉक की हैंड्स रोटेट करती है वो क्या है, क्लॉकवाइज है। हमको पता है क्लॉक की हैंड्स यहाँ पे देखो 12 होता है, तो ये ऐसे मूव करेगी। ठीक है, क्लॉकवाइज है। एंटी क्लॉकवाइज इससे उल्टा, क्लॉक की हैंड की उल्टी डायरेक्शन में अगर हमने मूव करना है तो क्या है वो एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, it is clockwise, it is anti clockwise. ठीक है जी, इतना क्लियर है ना सबको? ओके, नाउ अगर मैंने आ, मेरे को कहा गया कि नॉर्थ की तरफ किसी पर्सन का नॉर्थ की तरफ क्लॉकवाइज रोटेट होना है, कितना रोटेट होना है? 270 डिग्री, क्लॉकवाइज 270 डिग्री। सबसे पहले मेरे को पता है क्लॉकवाइज ऐसे रोटेट होता है और 270 जाना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं रोटेट होना शुरू करूंगा, पहले ये 45, 90, 135, 180, 225, 270, तो यहाँ तक पहुँच गया। तो ये पूरा एंगल क्लॉकवाइज हो गया कितना? 270 डिग्री। अगर मेरे से कहा जाए कि मैं नॉर्थ ईस्ट पे खड़ा हूँ, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट पे खड़ा हूँ, मैंने यहाँ से एंटी क्लॉकवाइज जाना है, कितना जाना है? 180। देखो 180 जाना है, 45 ये हो गया, देन यहाँ तक 90, 135, 1, तो ये क्या हो गया, इसी लाइन के बिल्कुल ऑपोजिट वाली लाइन में, तो ये कितना हो गया 180। ये कितना किया था हमने 270, ठीक है। इस तरीके से हमको बोला जाएगा, इस तरीके से हमको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो इसके बेसिक्स में हमने मेनली चार चीज़ें ध्यान में रखनी है, डायरेक्शंस, सब डायरेक्शंस, ठीक है, पहली, उनके लेफ्ट राइट दूसरी, थर्ड जी एंगल्स, और फोर्थ क्या है, क्लॉकवाइज क्या होता है और एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है, ठीक है। अब इनके बेसिस पे हम क्वेश्चन देखते हैं। Now let's move to the our first question. A man is facing south. उसने कहा कि एक मैन साउथ की तरफ फेस कर रहा है। देखो मैं यहाँ पे कंपास ड्रॉ करता हूँ, साउथ की तरफ फेस कर रहा है, इट मीन वो नीचे को फेस कर रहा है, क्योंकि साउथ नीचे होता है, नॉर्थ यहाँ पे होता है, ये वेस्ट होता है और ये क्या होता है, ईस्ट। तो साउथ की तरफ इट मीन्स वो नीचे को फेस कर रहा है। यहाँ से उसने 135 डिग्री जाना है, किस डायरेक्शन में जाना है? एंटी क्लॉकवाइज। हमको पता है जी ये क्लॉकवाइज है और ये एंटी क्लॉकवाइज है, ठीक है। इट मीन्स वो इस तरीके से मूव करेगा, ठीक है। यहाँ से उल्टा जा रहा है, देखो हम कितना जाना है 135, यहाँ से 135 मूव करना है। देखो ये हो गया 90, इसे 45 और आगे जाएंगे तो कितना हो गया 135। दैट मीन्स अब मैं कौन से डायरेक्शन में आ चुका हूँ, नॉर्थ ईस्ट में। पहले मेरा साउथ की तरफ फेस था, मान लो मैं ऐसे खड़ा हूँ, ठीक है, मेरा नॉर्थ की तरफ फेस है, मैं 45 रोटेट कर गया, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट की तरफ हो गया, और 45 रोटेट कर गया, ठीक है, तो ईस्ट की तरफ हो गया। इस तरीके से, इस तरीके से हमने सोचना है, ठीक है जी, क्लियर है। तो हम कहाँ पे पहुंच चुके हैं, नॉर्थ ईस्ट पे पहुंच चुके हैं। हम, हमारा फेस नॉर्थ ईस्ट में है। उसने आगे क्या लिखा है, then 180 degree in the clockwise direction. अब 180 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाना है, यहां से 180 मैंने वापस जाना है। तो देखो क्लॉकवाइज ऐसे होता है, दैट मीन अब मैं यहां से फिर से वापस आऊंगा, तो पहले इतना रास्ता तो हम वापस ही आ जाएंगे। कितना आगे हम यहाँ तक फिर से साउथ में पहुंच गए, कितना कवर कर चुके हैं, 135 कवर कर चुके हैं, बट हमने कितना जाना है 180, तो 45 और आगे चले जाएंगे। तो हम यहाँ पे आ चुके हैं। ये क्या है, साउथ वेस्ट।
साउथ वेस्ट में आ गए, ठीक है। बट यहाँ पे अगर आंसर हमारा साउथ वेस्ट आ चुका है, अगर आंसर की बात की जाए तो साउथ वेस्ट आंसर आ चुका है, बट अगर मैं यहाँ पे एक चीज़ ध्यान से देखूँ, ये वाला पूरा रास्ता पहले मैं यहाँ से यहाँ गया, फिर इतना वापस आ गया। अगर मैंने इतना रास्ता वापस ही आ जाना है तो इसको बनाने की ज़रूरत ही क्या है? अगर ये किसी ना किसी वे, किसी ना किसी तरीके से एलिमिनेट हो जाए तो हमारा काम काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा। देखो इसको एलिमिनेट कैसे करना है, क्वेश्चन को दोबारा से करते हैं। A man is facing south, ठीक है जी, वो साउथ की तरफ फेस कर रहा है, फर्स्ट लाइन तो वही है। 135 डिग्री इन एंटी क्लॉकवाइज, देखो एंटी क्लॉकवाइज कितना मूव कर रहा है वो 135 डिग्री, ठीक है। Then 180 degree in clockwise, clockwise कितना मूव कर रहा है 180 डिग्री। यहाँ पे देख लो टोटल एंटी क्लॉकवाइज कितना मूव करेगा, क्लॉकवाइज कितना मूव करेगा। एंटी क्लॉकवाइज 135 है, क्लॉकवाइज 180 है। इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, कितना आ गया 45। सब्ट्रैक्ट करने से हुआ क्या, जो रेपिटेशन थी वो एलिमिनेट हो गई, सिर्फ जो एक्स्ट्रा आएगा वो यहाँ पे रह गया, ठीक है। और कौन सी डायरेक्शन लेनी है, एंटी क्लॉकवाइज लेना है या क्लॉकवाइज? ऑब्वियस है जो बड़ी होगी दोनों में से, ठीक है, क्योंकि ये क्लॉकवाइज ही एक्स्ट्रा थी ना, यहाँ पे क्लॉकवाइज की एक्स्ट्रा थी, ये वाली तो सारी एलिमिनेट होगी एंटी क्लॉकवाइज की, यहाँ पे क्लॉकवाइज की ही एक्स्ट्रा थी, ठीक है। तो यहाँ पे याद कैसे रखना है इसको, जो इन दोनों में से ग्रेटर आएगी। 180 ग्रेटर था तो क्लॉकवाइज ले लिया, अगर यहाँ पे ये वाली वैल्यू ग्रेटर होती इससे तो एंटी क्लॉकवाइज ले लेते। तो अल्टीमेटली हमने अब सिर्फ इतना ड्रॉ करना है, अब ये कुछ नहीं करना, इसको इरेज कर दो। वो पर्सन साउथ की तरफ फेस कर रहा था, कितना मूव करना है उसने, 45 डिग्री क्लॉकवाइज। देखो क्लॉकवाइज जाना है, दैट मीन इस डायरेक्शन में कितना, 45 डिग्री। ये साउथ है तो ये क्या हो गया, साउथ वेस्ट, ठीक है, हमारा आंसर साउथ वेस्ट है। हाँ जी, आपको क्लियर हो गया ना इतना? ओके, तो नेक्स्ट पे चलते हैं। A man is facing north west. अब उसने कहा जी एक मैन है नॉर्थ वेस्ट की तरफ फेस कर रहा है, ये नॉर्थ वेस्ट हो गया क्योंकि ये नॉर्थ होता है और ये वेस्ट होता है। He turn 90 degree in clockwise, clockwise में कितना रिटर्न कर रहा है वो 90 डिग्री, तो क्लॉकवाइज का 90 डिग्री लिख दिया। Then 135 in anti clockwise, anti clockwise में कितना कर रहा है 135, तो कितने का डिफरेंस आ गया 45 का। डायरेक्शंस कौन सी लेंगे, एंटी क्लॉकवाइज ग्रेटर है तो एंटी क्लॉकवाइज लेंगे। तो हमने सिर्फ अब इतना रोटेट कराना है उसको, एंटी क्लॉकवाइज 45, फेस था उसका नॉर्थ वेस्ट में। अब इसके एंटी क्लॉकवाइज जाएँगे तो नीचे को जाना पड़ेगा, कितना 45, तो ये 45 हो गया। इट मीन अल्टीमेटली वो कहाँ पहुँच गया, वेस्ट में, वेस्ट की तरफ फेस कर रहा है वो, ठीक है। तो आंसर क्या आ गया, बी ऑप्शन।
यस यस स्टूडेंट्स, इतना क्लियर हो रहा है ना सबको? बहुत ही ईजी है, मैंने पहले बोला है कि बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इजी लेवल, अ, के क्वेश्चन इसमें रहेंगे। एग्जाम में भी देखेंगे जब, अ, हमारा टॉपिक खत्म हो जाएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे, आप देखना कि जो क्वेश्चन है बिल्कुल इजी लेवल के होंगे, हम यहाँ पे उससे हाई लेवल के क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। A man is facing towards west. अब एक पर्सन है वेस्ट की तरफ फेस कर रहा है, टर्न्स थ्रू 45 डिग्री क्लॉकवाइज। उसने क्लॉकवाइज मूव किया कितना, 45 degree, and again 180 degree clockwise. फिर से उसने क्लॉकवाइज मूव किया, तो इसको ऐड कर दो, तो 45 क्लॉकवाइज पहले गया था, 180 फिर से चला गया, टोटल क्लॉकवाइज कितना चला गया वो डबल टू फाइव डिग्री। ठीक है, टोटल क्लॉकवाइज वो डबल टू फाइव डिग्री जा चुका है। Now then turns through 270 degree anti clockwise. अब एंटी क्लॉकवाइज कितना गया, 270 डिग्री। ठीक है, अब उसके बाद मूव कर नहीं रहा, it means कितने का डिफरेंस आ गया, 270 एंड 225, 45 डिग्री का, 45 डिग्री का डिफरेंस आ गया। लेना क्या है, एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, अब उसने कहा था जी वो वेस्ट की तरफ फेस कर रहा है, तो वेस्ट की तरफ फेस है, एंटी क्लॉकवाइज मूव करना है तो नीचे को जाएगा ऐसे। ठीक है, 45 डिग्री पे, तो ये साउथ था, ये वेस्ट था, तो आंसर कहाँ पे आ गया उसका, साउथ वेस्ट। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर हो गया इतना? तो हमारा आंसर आ गया D option, south west. I hope कि आपको ये चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। ठीक है, नाउ अब हम नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। देखो अग-, अगर आप कहीं पे जाते हो, वैसे तो आजकल, अ, जीपीएस का टाइम है, बट, अ, जनरली कभी कैसा होता है कि हम कहीं पे जा रहे हैं, हम किसी से रास्ता पूछते हैं कि हमने वहाँ पे जाना है, वहाँ, वहाँ का रास्ता क्या है, तो वो हमको कैसे समझाते हैं कि यहाँ से स्ट्रेट चले जाओ, फिर लेफ्ट टर्न कर जाना, फिर राइट टर्न कर जाना। ठीक है, कुछ उस तरीके के क्वेश्चन हमारे पास अब आएंगे। हम क्वेश्चन करते हैं, जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, Deepak starts walking straight towards east. East की तरफ चलना स्टार्ट करता है, तो हमको होता है जी ईस्ट इस साइड होता है। ठीक है, और कितना मूव करता है, 75 मीटर। देखो उसने कहा कि ईस्ट की तरफ चलना स्टार्ट किया, मैंने कोई पॉइंट ले लिया जहां से वो चलना स्टार्ट कर रहा है, वहां से मैंने ईस्ट का एरो लगाया और कितना मूव कर रहा है 75 मीटर, उसके ऊपर लिख दिया 75 मीटर कि ये वाला 75 मीटर का डिस्टेंस उसने कवर किया है ईस्ट डायरेक्शन में। ठीक है, he turns to the left. अब यहाँ से लेफ्ट टर्न कर रहा है, मेन जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो यहीं पे आती है, जो मिस्टेक होने के चांसेस है यहीं पे होते हैं, ठीक है। तो इसको इग्नोर करने के लिए हम ये कर सकते हैं कि जो कंपास हमने शुरू में बनाई थी, शुरू में कंपास देखी थी, उसको देख लो। नॉर्थ का लेफ्ट राइट लिख लो इस तरीके से, बाकी लेफ्ट राइट उसके ऑपोजिट पेयर बना बना के लिख लो। इससे गलती होने के चांसेस एलिमिनेट हो जाएंगे, ठीक है। ईस्ट की तरफ फेस था, कहाँ पे रोटेट कर, टर्न करना है, लेफ्ट में टर्न करना है, तो ईस्ट का लेफ्ट ऊपर होता है, तो ऊपर को टर्न हो गए, ठीक है। एंड वॉक्स 25 मीटर, कितना मूव कर रहा है, 25, तो 25 यहाँ पे लिख दिया। Again he turns to the left, यहां से उसने फिर से लेफ्ट टर्न लेनी है। अब देखो उसका फेस नॉर्थ है, नॉर्थ का लेफ्ट इस साइड होता है, ठीक है। And walks a distance of 40 metre. अब एक चीज देखो, 40 मीटर का डिस्टेंस कवर करना है, ये पूरी लाइन 75 की थी, तो ऑब्वियस है कि अगर 40 मीटर की लाइन बनानी है तो इससे छोटी लाइन बनानी पड़ेगी, तो वो 40 मीटर मूव किया, ठीक है। Again he turns to left, यहां से उसने फिर से लेफ्ट टर्न करना है, उसका वेस्ट की तरफ फेस है, वेस्ट का लेफ्ट नीचे है, ठीक है। और कितना मूव करना है उसने, 25 मीटर। देखो ये भी 25 था, अगर ये लाइन 25 है और कहाँ पे यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ तक जा रही है, ये पूरी 25 है, तो यहाँ पे 25 बनाएंगे तो यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ तक लेके जाएंगे, तो यहाँ पे पहुँच गया वो फाइनली। फेस इसका नीचे को है, खड़ा वो यहाँ पे है, ठीक है। और कितने की लाइन है ये, 25 की, ठीक है जी, क्लियर हो गया। How far is he from the starting point, देखो ये स्टार्टिंग पॉइंट था, पहुंच यहाँ पे गया है, हमने ये वाला डिस्टेंस बताना है, ठीक है, क्लियर है। अब एक चीज ध्यान से देखो, अगर मैं इसको कंसिडर करूं, ये वाला जो था ये एक रेक्टेंगल की तरह है, ये 25 है, ये भी 25 है, अगर ये 40 है तो ये कितना आएगा, 40 आएगा। तो पीछे पूरा 75 था, इतना 40 है, तो पीछे ये क्या बचा, 35। तो आंसर क्या होना चाहिए, 35 मीटर, ठीक है। कि वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से, क्योंकि स्टार्टिंग पॉइंट यही है, खड़ा यहाँ पे है, तो ये वाला स्टार्टिंग पॉइंट से कितनी दूर है, 35 मीटर। ऑप्शन में नहीं है इसलिए आंसर क्या आ गया, नन ऑफ these, ठीक है, क्लियर है सबको। हमने कोई भी एक पॉइंट कंसिडर किया, वहां से चलना स्टार्ट किया, कितना मूव किया, ईस्ट की डायरेक्शन में 75 मीटर मूव किया, फिर वहां से उसको लेफ्ट टर्न किया, कितना मूव किया था उसने 25, वहां से फिर से लेफ्ट टर्न किया था 40 मीटर, ठीक है जी, वहां से फिर से लेफ्ट टर्न किया था कितना, 25, जब वहां से 25 मूव किया तो इस लाइन के ऊपर आ गया, हमने ये वाला डिस्टेंस बताना था, ठीक है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब आपने क्या करना है, वीडियो को पॉज करो पहले, बेस्ट वे है, ठीक है, मैट में क्वेश्चंस को सॉल्व करने का या किसी भी सब्जेक्ट में जब भी आप यूट्यूब पे वीडियो देखते हो तो आपने क्या करना है, पहले वीडियो को पॉज कर लेना है, ठीक है। वीडियो को पॉज कर लो, क्वेश्चन से पहले वीडियो को पॉज कर लो, खुद क्वेश्चन ट्राई करो, कॉपी पेन साथ में लेकर बैठो, खुद क्वेश्चन ट्राई करो, फिर उसके बाद जो सोल्यूशन है उसको अपने आंसर के साथ मैच कर लो, ठीक है। आपको पता लगेगा कि आपने मिस्टेक कहाँ पे की है, साथ के साथ आपको पता लग जाएगा, ठीक है जी। Kunal walks 10 kilometre towards north. देखो अब नॉर्थ की तरफ मूव कर रहा है वो, मतलब कोई पॉइंट है उसका स्टार्टिंग पॉइंट ले लेते हैं, यहाँ से वो 10 किलोमीटर नॉर्थ की तरफ गया। From there he walk 6 kilometre towards south. Okay, देखो कोई पॉइंट है, 10 किलोमीटर वो नॉर्थ की तरफ गया, यहाँ से वो वापस आ गया, क्योंकि वापस क्यों, क्योंकि उसने कहा कि 6 किलोमीटर टुवर्ड्स साउथ, यहाँ से अगर मैंने अब साउथ जाना है तो भी से नीचे जाना पड़ेगा, तो वापस आ गया वो कितना, 6। चलो अगर मैं यहाँ से नीचे 6 किलोमीटर वापस आ जाता हूँ, अब मैं यहाँ पे हूँ और मेरा फेस नीचे को है क्योंकि नीचे को वापस आ रहा था मैं, तो ये रिमेनिंग डिस्टेंस कितना रह गया, 4, क्योंकि पूरा 10 था, 6 में वापस आ चुका हूँ, तो रिमेनिंग कितना है, 4 है। अब मेरा फेस नीचे को है, इतना ध्यान में रखना है। Then he walks 3 kilometre towards east. अब यहाँ से ईस्ट की तरफ मूव करना है, तो ईस्ट इस साइड होती है, और कितना मूव करना है, 3 किलोमीटर। अल्टीमेटली मैं यहाँ पे पहुँच चुका हूँ और मेरा फेस ऐसे है ईस्ट की तरफ, ठीक है। पूछा क्या है, हाउ फार, कितनी दूर है अपने स्टार्टिंग पॉइंट से, ठीक है। हाउ फार, स्टार्टिंग पॉइंट से अगर दूरी देखनी है, स्टार्टिंग पॉइंट ये था, पहुँच यहाँ पे गया, तो अल्टीमेटली हमने ये वाला डिस्टेंस देखना है, ठीक है। जब भी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, ये नहीं कि 4 ये हो गया 3 ये हो गया, नो, तो इससे आपका आंसर 7 आएगा, बट 7 यहाँ पे रॉन्ग है। हमने हमेशा क्या देखना है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस देखना है कि इन दोनों पॉइंट के बीच में जो सबसे छोटा, सबसे शॉर्ट डिस्टेंस होगा, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा, वो देखना है, ठीक है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ठीक है। तो ये शॉर्टेस्ट हो गया, ये कितना आएगा, देखो पाइथ-, यहाँ पे पाइथागोरस लग जाएगी, राइट एंगल ट्रायंगल बन रही है, पाइथागोरस लगाते हैं अगर हम तो 4 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर, इसको सॉल्व करने पे कितना आएगा, 5। छोटे छोटे ट्रिपलेट्स याद ही कर लो, बेसिक ट्रिपलेट है, देखो ये 3 4 5, फिर इसका डबल कर लो 6 8 10, काफ़ी काम आएँगे इंटायर लाइफ। फिर इसका ट्रिपल कर लो 9 12 15, ऐसे ऐसे काफ़ी सारे ट्रिपलेट्स होते हैं, इंटरनेट वगैरह पे मिल जाएँगे आपको, ठीक है, उनको लर्न कर लो, बहुत ज़्यादा आपके यूज़फुल रहेंगे आपके लिए। ओके, तो हमका, हमारा ये आंसर आ, आ चुका है कि वो कितनी दूर है, बट यहाँ पे क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ। उसने आगे क्या पूछा है, in which direction is he with reference to the starting point. कहता वो अब किस डायरेक्शन में है स्टार्टिंग पॉइंट के रेफरेंस से। स्टार्टिंग पॉइंट के रेफरेंस से बताने के अब वो स्टार्टिंग पॉइंट के रेफरेंस से किस डायरेक्शन में खड़ा है। तो स्टार्टिंग पॉइंट ये था, जिस पॉइंट के रेफरेंस से बताना है वहाँ पे वो कंपास बना लो।
यहाँ पे ये कंपास बना ली हमने। अब ये देखो कि इस कंपास की कौन सी डायरेक्शन है जो हमारे पॉइंट की तरफ मूव कर रही है। ये वाली डायरेक्शन इधर को जा रही है, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये क्या है, नॉर्थ ईस्ट। इट मीन वो स्टार्टिंग पॉइंट से नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में खड़ा है, ठीक है। इट मीन वो पाँच किलोमीटर दूर है, तो डिस्टेंस आ गया पाँच किलोमीटर, डायरेक्शन क्या आ गई, नॉर्थ ईस्ट। तो ये आंसर है B option, five kilometre north east, ठीक है। आई होप कि ये सबको क्लियर हो गया होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Rohan walks a distance of three kilometre towards north. किसी पॉइंट से, किसी पॉइंट से नॉर्थ की तरफ जा रहा है, कितना, three kilometre. Then turns to his left, यहां से वो लेफ्ट टर्न करता है और कितना मूव करता है, two kilometre. He said turns to his left and walks two kilometre. He again turns left, यहां से फिर से वो लेफ्ट की तरफ मूव करता है, तो वेस्ट का लेफ्ट नीचे को होता है और कितना मूव करता है, थ्री। देखो ये थ्री था, यहां से नीचे को जाएंगे तो थ्री बिल्कुल इस पॉइंट के ऑपोजिट, बिल्कुल सामने ये वाला पॉइंट आना चाहिए, क्योंकि ये दोनों साइड्स क्या है, इक्वल, ठीक है। अब ये थ्री है, ये थ्री है, तो वी से कि ये टू होगा, बट उसने क्वेश्चन में क्या कहा, at this point he turns to his left and walks three kilometre, कि यहां से फिर से वो लेफ्ट मुड़ता है। अब इसका लेफ्ट उस साइड को जाएगा, बट उसने कितना जाना है, थ्री जाना है, बट ये सिर्फ कितना है, टू। मतलब यहां तक अगर चलाओ तो सिर्फ टू किलोमीटर चला, बट कितना हम, हमको चलाना कितना है, थ्री किलोमीटर चलाना है, तो एक किलोमीटर एक्स्ट्रा चलाना पड़ेगा। अब फाइनली वो यहाँ पे पहुंच चुका है, चला यहाँ से था, ठीक है, और यहाँ पे पहुंच चुका है। पूछा क्या है, how many kilometre is he from the starting point, कि स्टार्टिंग पॉइंट से कितने किलोमीटर दूर है। स्टार्टिंग पॉइंट ये था, उसका फाइनल पॉइंट ये है, तो स्टार्टिंग पॉइंट से कितनी दूर है, वन किलोमीटर, ठीक है। तो आंसर आ गया ए ऑप्शन। यस क्लास समझ में आया सबको? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। A man leaves for his office from his house, अपने घर से ऑफिस के लिए निकलता है। मान लो किसी पॉइंट पे उसका घर, ही वॉक्स टुवर्ड्स ईस्ट, ठीक है, ईस्ट की तरफ मूव कर रहा है वो।
After moving a distance of 20 metre, कितना मूव किया वो? 20। He turn south and walks 10, यहां से फिर वो साउथ की तरफ चला जाता है और कितना मूव करता है? 10। ठीक है, then he walks 35 towards the west, यहां से फिर वो वेस्ट की तरफ जाएगा और कितना मूव करेगा? 35। ठीक है, क्लियर है। And further 5 metre towards the north, अब यहां से वो नॉर्थ की तरफ जाएगा और कितना मूव करेगा? 5। ठीक है, तो लेट्स सी बना लेते हैं। ठीक है जी, ओके, हम यहां तक पहुंच चुके हैं। He then turns to east, अब यहां से ईस्ट टर्न करना है और कितना मूव करना है? 15 मूव करना है। अब यहां से एक चीज ध्यान से देखो, ये 20 था, ये वाला पूरा 20 था, ऑब्वियसली ये भी 20 आएगा। अगर ये इतना 20 आएगा तो ये कितना बचा पीछे? 15। ठीक है, अब उसने कहा कि वो ईस्ट की तरफ टर्न करेगा, दैट मीन इसने इस तरफ टर्न करना है और कितना मूव करना है? 15। तो ऑब्वियस है कि इस लाइन के ऊपर अब यहाँ पे पहुंच गया और इसका फेस ऐसे है। ठीक है, क्लियर है ना। हमने बताना है what is the straight distance between initial and final position. Initial position ये थी उसके हाउस की, यहाँ पे पहुंच चुका है, हमने ये वाला डिस्टेंस बताना है कितना है। ये पूरा 10 था तो ऑब्वियस है कि ये पूरा 10 होगा, इतना 5 था तो ऑब्वियस है कि ये 5 होगा, ये 5 होगा तो पीछे ये भी कितना होगा? 5। तो उसके हाउस मतलब घर से और यहाँ पे अब वो पहुंच चुका है, ये वाला डिस्टेंस कितना है? 5। तो आंसर क्या आ गया? बी ऑप्शन। ठीक है, क्लियर है सबको। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। देखो, Gopal starts from his house towards west, अपने घर से स्टार्ट करके वेस्ट की तरफ मूव करता है। मान लो ये उसका पॉइंट है, वेस्ट की तरफ मूव किया, कितना? 30। ही टर्न्ड राइट, देन यहां से उसने राइट टर्न किया, इसका राइट आएगा ऊपर, एंड वॉक्ड 20 मीटर, कितना मूव किया वो? 20 मीटर। ठीक है, ही देन टर्न्ड लेफ्ट, तो यहां से उसने लेफ्ट मूव किया and moving a distance of 10 metre, कितना मूव किया उसने? 10 मीटर।
Turned to his left again and walked 40। यहाँ से उसने लेफ्ट टर्न किया तो वेस्ट की तरफ है, वेस्ट का लेफ्ट होता है नीचे। मूव कितना किया उसने? 40। देखो ये 20 था, अगर मैंने इसको 40 बनाना है तो थोड़ा सा इससे ग्रेटर रखना पड़ेगा, ठीक है। He now turns to the left and walks 5 metre. यहां से उसने लेफ्ट टर्न किया और कितना मूव किया? 5, ठीक है। In which direction is he walking now, किस डायरेक्शन में चल रहा है? तो ये डायरेक्शन कौन सी है जिस डायरेक्शन में चल रहा है? एरो किस डायरेक्शन में हमने ये देखना है। एरो ईस्ट की तरफ जा रहा है तो इसका आंसर क्या आएगा? ईस्ट, ठीक है। यस, क्लास क्लियर हुआ सबको? पर इसका एक शॉर्टकट देखते हैं, पर्टिकुलरली इस क्वेश्चन के लिए एक शॉर्टकट देखते हैं। देखो शॉर्टकट क्या बोलता है। मान लो एक पर्सन है, किसी पॉइंट से चलना स्टार्ट किया, पहले उसका फेस था नॉर्थ की तरफ, ठीक है, यहां से उसने टर्न किया राइट, पहला राइट टर्न है, फिर टर्न किया लेफ्ट, इसका लेफ्ट ऊपर जाएगा, फिर टर्न किया राइट, फिर टर्न किया left, then again right, then again left. अगर आप यहाँ पे देखो फाइनली उसका फेस किस डायरेक्शन में है, किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, वो नॉर्थ की तरफ मूव कर रहा है। पहले भी नॉर्थ की तरफ ही मूव कर रहा था, इन दी एंड भी वो नॉर्थ की तरफ ही मूव कर रहा है। यहाँ पे एक चीज करते हैं, नंबर ऑफ लेफ्ट काउंट करो, 1 2 3, तो नंबर ऑफ लेफ्ट कितने हैं? नंबर ऑफ लेफ्ट हैं 3। नंबर ऑफ राइट काउंट करो, 1 2 3। Number of right turns, number of right turns कितने हैं? 3। तो ये एनालिसिस हमको क्या बताता है? If number of left turn and number of right turns दोनों इक्वल हो, दोनों क्या हैं? इक्वल। जितनी लेफ्ट टर्न्स हैं अगर उतनी ही राइट टर्न्स हैं, then there is no change in direction.
There is no change in direction. तो डायरेक्शन में कभी कोई चेंज नहीं आता। इट मीन्स इनिशियली जिस डायरेक्शन में फेस था फाइनली भी उसी डायरेक्शन में फेस आएगा। ठीक है, अब इसको यूज कैसे करेंगे? अब क्वेश्चन में दिया होगा, सबसे पहले तो यूज होगा कहाँ, जब भी उसने क्वेश्चन में ये चीज पूछी in which direction is he walking now, कि इन दी एंड वो किस डायरेक्शन में वॉक कर रहा है या किस डायरेक्शन में फेस कर रहा है, उसका फेस एंड में किस डायरेक्शन में है। ठीक है, वैसे क्वेश्चन में ये वाला शॉर्टकट, अ, इंप्लीमेंट होगा। अब इंप्लीमेंट करना कैसे है? अब उसने क्वेश्चन में दिया होगा जी इतना लेफ्ट, पहले लेफ्ट टर्न किया, फिर राइट टर्न किया, फिर लेफ्ट टर्न किया। जितने लेफ्ट और जितने राइट इक्वल हैं उनको कैंसिल कर दो। कैंसिल करने का मोटिव क्या है? क्योंकि जब वो लेफ्ट और राइट इक्वल हैं तो वो सेम डायरेक्शन में हमको ले जाएँगे। अगर इस क्वेश्चन की बात करें, ईस्ट की तरफ आया, पहले उसने लेफ्ट टर्न लिया, फिर उसने यहाँ से सॉरी पहले राइट टर्न लिया, फिर उसने लेफ्ट टर्न लिया, एक राइट लिया एक लेफ्ट लिया, और in the end sorry west की तरफ आ रहा था, वेस्ट की तरफ आया, पहले राइट लिया फिर लेफ्ट लिया, इन दी एंड फिर से वेस्ट की तरफ हो गया। ठीक है, इट मीन्स एक लेफ्ट और एक राइट लेने के बाद भी उसकी डायरेक्शन में कोई चेंज नहीं आया, तो हमको वो वाला बनाने की जरूरत ही नहीं है, ये वाली चीज़ बनाने की हमको कोई ज़रूरत नहीं है। हम इसको अगर यहाँ तक भी, यहाँ से भी स्टार्ट कर लें, आंसर तो हमारा तो भी सेम ही आना है। ठीक है, क्लियर है ना? ओके, हम देखते हैं इस क्वेश्चन को अब कैसे करना है सॉल्व। अब देखो, कहते हैं Gopal start from his house, अपने हाउस से स्टार्ट कर रहा है, किस डायरेक्शन में जा रहा है? वेस्ट में। ये वह उसका हाउस है, वेस्ट की तरफ उसने मूव करना स्टार्ट कर दिया। After walking a distance of 30 metre he turned towards right. ठीक है, उसने सबसे पहले कहाँ पे टर्न किया? राइट में। Walked 20 metre, he then turned left, दूसरी बार लेफ्ट टर्न किया। Moving a distance of 10 metre, turn again left, फिर से लेफ्ट टर्न किया। Walked 40 metre, he now turns to left, फिर से लेफ्ट टर्न किया। Walks 5 metre, finally turns to his left, फिर से लेफ्ट टर्न किया। एक राइट एक लेफ्ट कैंसिल हो गया, तीन लेफ्ट बचे हैं, सिर्फ ये वाले तीन लेफ्ट ड्रॉ करो। ठीक है, वेस्ट की तरफ फेस है, पहला लेफ्ट नीचे, दूसरा लेफ्ट इस साइड पे, ठीक है जी, तीसरा लेफ्ट कहाँ आएगा? नॉर्थ की तरफ। ठीक है, तो हमारा इसका आंसर क्या आ गया? नॉर्थ। ठीक है जी, क्लियर हो गया सबको? तो इसका आंसर हमारा नॉर्थ आ गया। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन को करना है। मान लो यहाँ पे एक लेफ्ट की जगह कोई राइट दिया होता, मान लो ये राइट होता, तो ये लेफ्ट और ये राइट कैंसिल हो जाता, सिर्फ एक लेफ्ट बचता, तो हम इसको सिर्फ एक लेफ्ट ही टर्न करते। ठीक है, क्लियर है ना? ओके, चलो आई होप कि ये वाला शॉर्टकट सबको समझ में आ गया होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बस उस शॉर्टकट में अल्टीमेटली क्या है कि हमने जितने लेफ्ट और जितने राइट हैं उनको कैंसिल, इक्वल हैं उनको कैंसिल कर देना है, बाकी ड्रॉ कर लेने हैं, बस इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखो, two buses start from the opposite points of main road. कोई रोड है, ऑपोजिट पॉइंट से स्टार्ट कर रही हैं, टू बसेज हैं इस तरीके से। तो ऑब्वियस है कि ये बस वन मान लो, इसको टू मान लो, ये इस डायरेक्शन में मूव करेगी, ये इस डायरेक्शन में मूव करेगी रोड के, ठीक है। 150 किलोमीटर अपार्ट है, कितनी दूरी पे है? 150 किलोमीटर, पूरा रोड 150 किलोमीटर का है। The first bus runs 25 kilometre, ये बस यहाँ से स्टार्ट होके 25 किलोमीटर चलती है। कितना मूव किया उसने? 25 किलोमीटर, ठीक है। टेक्स अ राइट टर्न, अब यहाँ से राइट टर्न लेना है, यहाँ से राइट टर्न नीचे को जाएगा, takes a right turn and then turns 15 kilometre, और 15 किलोमीटर मूव करती है। इट देन टर्न्स लेफ्ट, यहाँ से फिर से लेफ्ट टर्न लेनी है, तो इसका लेफ्ट इस साइड जाएगा और कितना मूव करना है? 25, ठीक है। फिर से कितना मूव करना है उसने? 25 किलोमीटर, ठीक है जी। And takes the direction back to reach the main road, यहाँ से वो वापस मेन रोड की तरफ चली जाती है। तो अब यहाँ पे आ चुकी है, मेन रोड पे वापस आ चुकी है। तो उसने टोटल रोड पे कितना, टोटल कितना डिस्टेंस कवर कर लिया? 25 ये, 25 ही ये, तो टोटल 50 किलोमीटर रोड पे वो कवर कर चुकी है, ठीक है। रोड से टोटल 50 किलोमीटर वो इस साइड यहाँ पे पहुँच चुकी है। In the meantime due to a minor breakdown the other bus has run only 35 kilometre. जो दूसरी बस है वो सिर्फ 35 किलोमीटर ही मूव हो पाई है along the main road, main road के अलोंग, ठीक है। मतलब ये वाली बस यहाँ से चल के 35 किलोमीटर आगे यहाँ तक आई है, इसने टोटल 35 किलोमीटर डिस्टेंस कवर किया है। अब पहली बस यहाँ पे है और दूसरी बस यहाँ पे है, इनके बीच अब कितना डिस्टेंस है ये बताना है, ठीक है। देखो क्वेश्चन में क्या लिखा है, what would be the distance between the two buses at this point, ये वाला डिस्टेंस बताना है। देखो 50 किलोमीटर इसने कवर कर दिया, 35 इसने कवर कर दिया, इतना डिस्टेंस लेस हो गया क्योंकि इतना वो कवर करके एक दूसरे के करीब आ चुके हैं, एक दूसरे के पास आ चुके हैं, ठीक है। तो 50 ये, 35 ये, टोटल कितना हो गया 85। तो ये टोटल डिस्टेंस 150 में से 85 माइनस कर देंगे तो आंसर कितना आएगा 75 किलोमीटर। ये यहाँ पे अब 75 किलोमीटर डिस्टेंस पे है, ठीक है। अब कोई स्टूडेंट पूछेंगे सर आपने इसको फर्स्ट ले लिया उसको सेकंड ले लिया, हमको कहाँ पे लिखा था? बिल्कुल कहीं पे नहीं लिखा था। आप चाहे इसको सेकंड और इसको फर्स्ट ले लो, क्वेश्चन सॉल्व करो, आपका आंसर सेम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा कोई मैटर नहीं है कि आप इसको फर्स्ट लोगे या उसको सेकंड लोगे, ठीक है, कोई मैटर नहीं करता। अल्टीमेटली हमारा आंसर क्या आया, 75 किलोमीटर, बी ऑप्शन, ठीक है जी। समझ आया सबको?
Now let's move to the next question. A is 40 metre south west of B. A B के साउथ वेस्ट में है। देखो अब तक हम क्वेश्चन कर रहे थे कि वो इस डायरेक्शन में मूव किया, इतना मूव किया, बट अब यहाँ पे क्या है कि बी के साउथ वेस्ट में, मान लो कोई बी पॉइंट है यहाँ पे, इसके साउथ वेस्ट में जाना है मैंने, इस पे कंपास बना लो, अगर कोई कंफ्यूजन होती है तो कंपास बना लो। देखो ये साउथ है, ये वेस्ट है, ये ईस्ट है, तो ये साउथ वेस्ट हो गया, ठीक है। जिस पॉइंट से देखना है उस पॉइंट पे कंपास बना लो। किसको देखना है हमने? ए को, तो it means ये ए है और कितनी दूर है? 40 मीटर, ठीक है। C is 40 metre south east of B. अब बी के ही साउथ ईस्ट में है, देखो ये साउथ ईस्ट आएगी, अब कौन सी है, कौन है? सी है, it mean ये सी है, कितनी दूर है? अगेन 40 मीटर, तो ये भी 40 आ गया। अगर मैं ए और सी को यहाँ पे मैच करूँ तो मैं देख सकता हूँ कि एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बन रही है, ये दोनों साइड्स इक्वल होगी, तो ऑब्वियसली ये दोनों एक लाइन में आएँगे, ठीक है, ए और सी एक लाइन में होंगे ना, ठीक है। Then C is in which direction of A. उसने कहा जो सी है वो ए से किस डायरेक्शन में है, हमने विद रिस्पेक्ट टू ए देखना है। मैंने कहा था कि जिसके रेफरेंस से देखना है उस पे कंपास बना लो, मैंने ए पे कंपास बना ली, ठीक है। तो देखना किसको है? सी को। तो ए से सी, ए से खड़े होकर देखो कि सी की तरफ कौन सी डायरेक्शन मूव कर रही है, ईस्ट, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि ए से ईस्ट की तरफ सी है, तो हमारा आंसर क्या आएगा? ए ऑप्शन ईस्ट, ठीक है। क्लियर है ना तो इतना सबको? ओके, ठीक है। बस यहाँ पे हमने यही मेन बात को ध्यान में रखना है। उसने कहा A is 40 metre south west of B, B के साउथ वेस्ट में है, बी के है तो बी पे कंपास बनाओ, उसकी साउथ वेस्ट डायरेक्शन में जाओ, ए को बना दो और डिस्टेंस कितना लिख दो 40। C is 40 metre south east of B, again B से देखना था, बी का साउथ ईस्ट बनाओ, कौन सा पॉइंट है सी, सी को लिखो, डिस्टेंस लिख दो 40। अब आगे जो उसने पूछा है उसका आंसर दे दो। उसने पूछा था C is in which direction of A, हमने देखना था ए से किस, ऑफ ए लिखा है, ए से किस डायरेक्शन में है, तो ए पे कंपास बनाओ और सी की तरफ देखो कौन सी डायरेक्शन सी की तरफ जा रही है, तो आंसर आ जाता है ईस्ट, ठीक है। इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देना है। अगर देखो यहाँ पे उसने लिखा था C is forty metre, forty metre south east of B, B लिखा, अगर यहाँ पे लिखा होता C is 40 metre south east of A, इसकी जगह पे ए लिखा होता, मैंने बी को काट के अगर ए कर दिया तो हम ए के साउथ ईस्ट में चले जाते, तो कुछ इस तरीके से डायग्राम बनती। यहाँ पे बी, यहाँ पे ए, ये 40। अब ए का साउथ ईस्ट देखो, साउथ ईस्ट ऐसे, ये साउथ ईस्ट होगा, फिर 40, यहाँ पे आ जाता सी। ठीक है, क्लियर है। और जिस पॉइंट के रेफरेंस से देखना है वहां पे कंपास बना के आगे ड्रॉ कर दो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। There are four towns P Q R T, चार टाउन है P Q R T. Okay, Q is to the south west of P, P के साउथ वेस्ट पे है। अब कहीं पे पी बना लो, ये साउथ ये वेस्ट, तो ये साउथ वेस्ट हो गया। कौन सा पॉइंट है? क्यू। कितना डिस्टेंस है पता नहीं। R is to the east of Q, अब क्यू के ईस्ट में है। अब यहाँ पे ये ध्यान रखना है, देखो क्यू का ईस्ट, मैं क्यू से ईस्ट, क्यू का ईस्ट, ये सारा का, क्यू का ईस्ट होगा ना, यहाँ ये भी ईस्ट है, ये भी ईस्ट है, ये भी ईस्ट है, ये भी क्यू का ईस्ट है, तो ये पूरी लाइन में सारा क्यू का ईस्ट है। मेरे को नहीं पता इस पूरी लाइन में मैंने आर को कहाँ रखना है, बट उसने बता दिया साउथ ईस्ट ऑफ पी, जो आर है वो पी के साउथ ईस्ट में है, पी का साउथ ईस्ट इस साइड में आएगा। तो मेरे को इतना यहां से क्लियर हो गया कि मैंने पी से इस साइड जाना है और क्यू की लाइन के ऊपर जाना है, तो कहीं कहीं यहीं पे हमारे पास आर आ जाएगा। ठीक है, T is to the north of R, R के नॉर्थ में, अगेन देखो आर का नॉर्थ, ये भी आर का नॉर्थ है, ये भी आर का नॉर्थ है, ठीक है, ये भी आर का नॉर्थ है। अगर मैं आर को यहां रखता हूं तो वो पी के साउथ ईस्ट में आ गया, अगर आर को यहां रखता हूं तो पी के ईस्ट में आ गया, अगर आर को यहां रखता हूं तो वो नॉर्थ ईस्ट में आ गया। बट उसने क्वेश्चन में क्या लिखा है कि जो टी है वो आर के तो नॉर्थ में है, बट क्यू पी के लाइन में है, in line with Q P. ठीक है, ये क्यू पी है, क्यू पी की लाइन में आएगा, that means यहां पे आना चाहिए आर, ये वाले दोनों पॉइंट पॉसिबल नहीं है। ठीक है, क्लियर हो गया ना। तो यहां पे आर आ गया, ये पी था, सॉरी कौन सा पॉइंट था ये, टी, ओके टी था ये, इट इज टी। ठीक है, तो इसके वो नॉर्थ में है, इसके वो नॉर्थ में है। Okay, in which direction of P is T, in which direction of P, P के किस डायरेक्शन में है, तो पी के, पी पे हमने क्या बनानी है, कंपास। किसको देखना है, टी को, तो टी की तरफ देखो कौन सी डायरेक्शन जा रही है, कौन सी डायरेक्शन जा रही है जी, नॉर्थ ईस्ट। ठीक है, नॉर्थ ईस्ट जा रही है, तो इसका आंसर आएगा नॉर्थ ईस्ट।
I hope कि आपको सब, आप सबको समझ में आ गया होगा। ठीक है, यहाँ पे बस इन बातों का ध्यान रखना है। उसने कहा R is to the east of Q, R Q के ईस्ट में है। अब मैं पी के रेफरेंस से कहा है वो भी तो पता होना चाहिए, वो उसने दिया जी south east of P, P के साउथ ईस्ट में, तो पी के साउथ ईस्ट में क्यू की लाइन में जहां मर्जी आर को रख दो। Similarly R is to the north of R, sorry T is to the north of R, R के ऊपर बिल्कुल आर किस लाइन में रहेगा टी, बट किस कहाँ कहाँ पे, यहाँ रहेगा, यहाँ रहेगा, यहाँ रहेगा, वो पता होना चाहिए। उसने वो बताया है in line with Q P, कि क्यू पी की लाइन में जाएगा, क्यू पी की ये लाइन है, ठीक है, ये क्यू पी की लाइन है, अगर इस, इसको, इसको एक्सटेंड करूंगा तो इसी लाइन पे जाके टी मिलेगा मेरे को, ठीक है, it mean वो पी से ऊपर होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे टी मिल गया। तो ये पूरी डायग्राम बन गई मेरे पास। उसने कहा था in which direction of P, P से देखना है, देखो फिर से पी से देखना है तो पी पे कंपास लगाई और किसको लोकेट कर लिया, टी को। टी को देखा मैंने किस साइड पे जा रहा है, वो नॉर्थ ईस्ट की साइड में, ठीक है। इतना क्लियर हो गया सबको? चलो आज इतना ही करेंगे। इस वीडियो को ध्यान से देखना और इन्हीं क्वेश्चंस को चाहे दोबारा प्रैक्टिस कर लेना या कोई भी बुक आप फॉलो करते हो वहाँ से थोड़े से क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की कोशिश करना। नेक्स्ट वीडियो में हम, ठीक है, डायरेक्शन सेंस के और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने की कोशिश करेंगे और इससे अच्छे क्वेश्चन लेकर आऊँगा मैं, ठीक है। Then तब के लिए thank you, bye bye, take care.